नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साश्रका मैरोत्रा यूपी में विधास वचनाओ खत्म हो चुके हैं और अब आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शिरू हो चुका है इस वीच बसपा सुप्रीमो मायावती ने ट्वीट कर अखिलेश होने के आरोपों पर पलटवार करते हुए समाजवादी पार्टी पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी नहीं बलकी सपा के संग्रक्षक मुलायम सिंग यादव खुले तौर पर भाजपा के साथ मिले हुए हैं इस दौरान उन्होंने अपढ़ना यादव के भाजपा में शामिल होने को लेकर भी मुलायम पर हमला बोला उन्होंने कहा कि अपने काम के लिए अपना एक आदमी भाजपा में भेज़ दिया है हाला कि उन्होंने मुलायम सिंग यादव की बहु का नाम सीधे तोर पर नहीं लिया उन्होंने ये भी कहा कि साल 2017 में उन्ह बीजेपी से बस्पा नहीं बलकि सपा संग्रक्षप मुलायम सिंग खुल कर मिले हैं। जिन्होंने बीजेपी के पिछले हुए शपत में अखिलेश को बीजेपी से आशिरवाद भी दिलाया है। और अब अपने काम के लिए एक सदस्य को बीजेपी में भेज दिया है ये जग जाहिर है उत्तर प्रदीश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने सपा पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया यूपे में अमबैड करवादी लोग कभी भी सपा मुख्या अखिलेश यादव को माफ नहीं करेंगे जिन्होंने अपनी सरकार में इनके नाम से बनी योजिनाओ वा संस्थानों आधी के नाम अधिकांश बदल दिये जो अतीन मिंदनी है वा शर्मनाक भी है बता दे की बस्पा को अक्सर विरोधी दल द्वारा बीजेपी की बी टीम कहा जाता है विधासभा चुनाओ के दौरां केंडरी ग्रेह मंत्री अमिच्शा के ठिपड़ी के बाद इसे लेकर विपक्षी पार्टियां और आकरामा को गई शाह ने कहा था बस्पा नी अपनी प्रासंगिक्ता बनाई रखी है मुझे विश्वास है कि उन्हें वोट मिलेगा मुझे नहीं पता कि ये कितनी सीटों में तबदील होगा लेकिन इसे वोट मिलेगा मायावती ने बाद में शाह की सरहाना भी की थी जिसके बाद आपसी मेल जोल की अटकले भी तेज हो गई थी जिसे अब बस्पा सुप्रीमो मायावती नकार्ती नजर आ रही है प्राइम टीवी के लिए आरती तिवारी की रिपोर्ट चनाओ तो खत्म हो गए हैं लेकिन हार का ठीकर एक दूसरे पर फोड़ा जा रहा है और इसको सिलसला अभी भी जारी है जहाँ विपक्षिदल मायावती को बस्पा को जिम्मेदा ठहरा रहे हैं तो वहीं बस्पा सुप्रीमो सपा पर आरोप लगा रही है पिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी